Hey guys welcome back to another video it's ka production and इस वीडियो के एपिसोड में मैं लेकर आपके लिए कमाल का फोटो एडिटर जिससे कि यार आप एक क्लिक में फेस स्मूथ कर सकते हो, एक क्लिक में बैकग्राउंड चेंज कर सकते हो एंड तीन चार क्लिक में आप कलर ग्रेडिंग कर सकते हो। साथ ही में सीबी इफेक्ट भी इसमें दिया हुआ है। मीन्स ये जो सीबी टाइप वाला होता है ना, जैसे कि मैं यहाँ पे प्रीव्यू में दिखा रहा हूँ, इस टाइप का भी आप फोटो एडिट कर सकते हो जस्ट एक क्लिक। तो देखो ओवरऑल हम ये कह सकते हैं कि यार इस एप्लीकेशन से हम अपना फोटो को काफी क्विकली एडिट कर सकते हैं। सो इसका डाउनलोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से इसे डाउनलोड कर लेना एंड अब इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। ना जैसे इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आने वाला है। जस्ट आपको ऐड फोटोज पे क्लिक कर देना है। ये ऐड फोटो वाला ऑप्शन में भी आपको यहाँ पे भी हो सकता है एंड यहाँ भी हो सकता है, तो जहाँ पे हो आप वहाँ से इसे कर लेना, ठीक है। ऐड फोटो पे क्लिक करना है एंड थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है। Then यहाँ पे आपको सिलेक्ट फोल्डर पे क्लिक करना है। नाउ यहाँ से आपको जस्ट अपना वो फोल्डर सेलेक्ट कर लेना है जिसमें कि आपका जो फोटोज होगा ना वो मीन्स सेव हो। तो यहाँ से मैं दो फोटोज को उठा रहा हूँ, ठीक है, जिसमें कि मैं एक में cb editing and colour grading ये सब करके दिखाने वाला हूँ एंड एक में यार हम फेस स्मूथ करेंगे, ठीक है। तो देखो पहले से फेस थोड़ा खराब भी तो होना चाहिए तब तो उसे स्मूथ हम करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यार इसका फेस में जो पिंपल्स ये सब है, अब इसे हम हटाएंगे। तो हटाने के लिए या फिर कोई भी फोटो को एडिट करने के लिए जस्ट आपको उस पर सबसे पहले क्लिक करना होता है। फर्स्ट स्टेप क्या था, फोटो को ऐड करना है, then second step उस पर हमें क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा आपको वेट करना है एंड यहाँ पे आपका मीन्स थोड़ा सा इंटरनेट खर्च होगा, ठीक है, ज़्यादा नहीं, तीन चार एम बी होगा। ये एप्लीकेशन में आपको थोड़ा सा इंटरनेट की रिक्वायरमेंट होने वाली। सो इंटरनेट कनेक्शन पे भी ये डिपेंड करता है कि आपको कितना टाइम तक यहाँ पे वेट करना होगा, बट ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ठीक है। लोडिंग हो जाने के बाद यहाँ पे आपको मैजिक करेक्शन देखने को मिलेगा। जस्ट अगर आप इस पे क्लिक कर देते हो, ठीक है, तो यहाँ पे बहुत सारे एडिटिंग तो यार ये खुद कर देता है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो फेस हमारा कुछ इस तरीके से था, इसे मैं डन पे क्लिक करता हूँ, ऐसा था एंड इसने खुद से एडिट करके यहाँ पे मीन्स स्मूथनेस इसने खुद से इंक्रीज कर दिया, ठीक है। आप अगर चाहो तो इसका लेवल को आप यहाँ से इंक्रीज कर सकते हो, जिससे कि होगा क्या कि ये जो स्मूथनेस है वो और इंक्रीज कर देगा। बट अगर आप इसे मैनुअली एडिट करते हो तो ज़्यादा अच्छा एडिट होगा, ठीक है। तो मैनुअली एडिट करने के लिए क्या करना है, इस ब्लर को आप मैक्सिमम कर सकते हो, इससे बैकग्राउंड का ब्लर हो जाता है। बट यहाँ तो कुछ बैकग्राउंड है ही नहीं, तो इससे हमें मीन्स कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, ठीक है। हाँ, लेकिन ये फ्री जो रीटच है ना, फेस रीटच, इसे आपको मैक्सिमम रखना है। Then यहाँ पे डीप रीटच को भी मैक्सिमम रखना है। तो यहाँ पे आप देख पाओगे कि आपके ये जो डार्क स्पॉट्स थे इसमें फेस में, वो बिल्कुल भी गायब सा हो गए हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपका यही हो जाएगा। एंड I bags को भी आप इंक्रीज कर सकते हो, जिससे होगा ये ना कि यहाँ पे जो डार्क सर्कल्स होते हैं वो जस्ट हट जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे मैं इसे नॉर्मल करता हूँ, देख सकते हो थोड़ा थोड़ा तो है, बट इसे इंक्रीज करने के बाद ये कम्प्लीटली रिमूव हो चुका है, ठीक है। इसी तरीके से नेक रिटच को भी आप यहाँ से इंक्रीज कर देना। मैंने ऑटो ही यूज किया था, ठीक है, इसके कारण थोड़ा थोड़ा इसे इंक्रीज कर दिया, बट आप मैनुअली अगर चाहो तो यहाँ से इंक्रीज कर सकते हो। तो देखो ब्लर को आप कर सकते हो, then उसके बाद ये जो चार पांच चीज़ें दिख रही हैं यहाँ पे तो कर ही देना है, ठीक है, मैक्सिमम कर देना है। एंड अगर आप चाहो तो यार हेयर्स का भी कलर को चेंज कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे आपको कलर्स मिलते हैं तो कोई सा कलर रख लेना। एंड थोड़ा सा अगर कम कर दे तो इसका स्ट्रेंथ को तो काफ़ी अच्छा लगता है देखने में, ठीक है। तो देख लेना कितना स्ट्रेंथ में आपका ये सही लगता है उतना रखना।
एंड then यहाँ पे हमारा काम हो गया, ठीक है। इससे हमारा जो वो मीन्स मैक्सिमम हमारा जो फेस स्मूथ हो चुका है, ठीक है। अब इसे अगर और अच्छा करना है then यहाँ पे आपको एडजस्ट पे आना होगा। एडजस्ट पे आने के बाद ये वाइट टोन जो है ना, इसे आप थोड़ा सा मीन्स छेड़खानी कर सकते हो इसके साथ, अगर आपका फोटो पे अच्छा लगे देन तो ही, ठीक है। जैसे कि इसे मैं अगर इंक्रीज करता हूँ, देख सकते हो यार ये क्या कर दिया इसने, <laughs> ठीक है, तो अच्छा नहीं लग रहा है, इसलिए हम इसे छोड़ देते हैं। बट किसी किसी फोटो में ना सही लगता है तो आप अप्लाई कर सकते हो। देन यहाँ पे क्या करना है, आपको एक्सपोजर को थोड़ा सा इंक्रीज करना है, थोड़ा सा इंक्रीज करना है, कॉन्ट्रास्ट को आपको मैक्सिमम फिफ्टी तक आपको डिक्रीज कर देना है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे आना है, नीचे आना है एंड यहाँ पे आपको एक शैडो एंड हाईलाइट का ऑप्शन मिलेगा। शैडो को थोड़ा सा इंक्रीज करना है, हाईलाइट को डिक्रीज करना है, ठीक है। ये काम अभी अभी हमने यहाँ पे भी किया, एक्सपोजर को इंक्रीज किया एंड कॉन्ट्रास्ट को डिक्रीज किया। तो ये कर लेने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो आपका फेस जो है अल्टीमेटली यार कितना ज़्यादा स्मूथ हो चुका है, ठीक है। ये देख सकते हो हमारा नॉर्मल एंड ये काफ़ी अच्छे तरीके से हमारा यूज किया, ठीक है। अब नेक्स्ट टॉपिक पे हम आ जाते हैं जिसमें कि यार हम बैकग्राउंड को चेंज करने वाले हैं, ठीक है। तो बैकग्राउंड चेंज करने के लिए हम ये इस फोटो को यूज करते हैं, इस पर क्लिक करते हैं। देन यहाँ पे देखो बैकग्राउंड चेंज या फिर कलर ग्रेडिंग करने के लिए आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शंस देखने को पहले से मिलते हैं, जैसे कि एडजस्टमेंट से हम यहाँ पे कलर ग्रेडिंग कर सकते हैं, बट थोड़ा सा तो हमें यहाँ पे वेट करना होगा, सो वेट कर लेते हैं। सो लोडिंग हो जाने के बाद जस्ट हमें यहाँ पे एडजस्ट पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको वाइट टोन वाइट बैलेंस को आप इंक्रीज भी कर सकते हो। देख सकते हो इसमें मीन्स थोड़ा सा इंक्रीज करने के बाद ठीक ठाक लग रहा है, ठीक है। तो आप करके देख लेना, अगर अच्छा लगे बहुत अच्छा, नहीं अच्छा लगे तो हटा देना यार, कौन सी बड़ी बात है, ठीक है। <laughs> यहाँ पे आप इसमें भी अगर चाहो तो एक्सपोजर एंड कॉन्ट्रास्ट को भी कर सकते हो इंक्रीज एंड डिक्रीज, बट यहाँ पे हम मेन कलर ग्रेडिंग पे आते हैं। मेन कलर ग्रेडिंग करने के लिए आपको जस्ट कुछ नहीं करना, पूरा लास्ट आ जाना है एंड यहाँ पे एक और दिखेगा आपको टेम्परेचर का, तो टेम्परेचर आप इसमें कम कर सकते हो एंड टिंट को आप थोड़ा सा बढ़ा सकते हो, तो थोड़ा सही लगता है देखने में, ठीक है, कुछ इस तरीके का बन जाएगा। बट लास्ट में जो है ना इसी से हम मेन कलर ग्रेडिंग करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आना है एंड आपको ग्रीन को सिलेक्ट कर लेना है। अगर आपका बैकग्राउंड में कुछ और कलर हो <laughs> देन उसे सेलेक्ट करना, हमारे ग्रीन है, हमने ग्रीन सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। एंड आपको इसे जस्ट स्विच करना है। अगर आप मीन्स ब्लू कलर में इसे करना चाहते हो अपने बैकग्राउंड को, देन यहाँ पे इसे राइट साइड स्क्रॉल कर देना हंड्रेड परसेंट एंड अगर आप मीन्स येलो में करना चाहते हो देन आप इसे लेफ्ट साइड कर देना, ठीक है। ये करने के बाद जस्ट यहाँ पे आपको सेचुरेशन को इंक्रीज करना है। अगर आप ये रखना चाहते हो थोड़ा सा येलोइश तो इधर रखना, ब्लूइश तो इधर रखना, ठीक है। जो पसंद है आप रख सकते हो, बट सेचुरेशन को तो आपको इंक्रीज करना ही पड़ेगा, ठीक है। <laughs> देन उसके बाद यहाँ पे आपको ब्राइटनेस पे आना है एंड इसे थोड़ा सा डिक्रीज कर देना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे मीन्स बैकग्राउंड अच्छे तरीके से हो चुका है कलर ग्रेड। ना अब हम यहाँ पे क्लॉथ्स को करते हैं, तो क्लॉथ का भी आपको कलर को जस्ट आइडेंटिफाई कर लेना है। यहाँ पे तो हमारा ब्लू कलर है, सो ब्लू कलर को हम सेलेक्ट करते हैं।
देन उसके बाद इसका सेचुरेशन को इंक्रीज कर देते हैं तो हमारा काफ़ी अच्छा लग रहा है, बिल्कुल लग रहा है जैसे कि नया कलर है, क्लॉथ है, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पे आपको इसका ब्राइटनेस को डिक्रीज करना है। ये बेसिक सा चीज़ है कि आपको हर एक में यार देख लेना, मीन्स फेस को सिर्फ छोड़ के हर एक चीज़ों में आपको सेचुरेशन को इंक्रीज कर देना होता है एंड ब्राइटनेस को डिक्रीज कर देना है। इस तरीके से करके आपका कलर काफ़ी अच्छा हो जाता है, ठीक है। अगर आप चाहो इसका कलर को चेंज करना है देन यहाँ से आप इसे left to right and right to left move करके कर सकते हो, जो अच्छा लगे आप उसे यूज कर लेना। एंड देन उसके बाद अगर आपको फेस को थोड़ा सा ग्लोइंग कराना है देन यहाँ पे आपको ये दो ऑप्शंस जो मिलते हैं ना, इससे आपका फेस ग्लो हो जाएगा, ठीक है। जस्ट करना क्या है, यहाँ पे आना एंड इसका ब्राइटनेस को आपको इंक्रीज करना है, ठीक है। देन इसका भी आना एंड ब्राइटनेस इंक्रीज करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हमारी ये जो फेस है वो भी मीन्स अच्छा हो चुका है, ठीक है। एंड यहाँ पे मैंने वही बताया कि आप इसे चेंज करके आप बैकग्राउंड को कुछ इस तरीके से भी कर सकते हो। तो ये कॉम्बिनेशन ना ज़्यादा अच्छा लगेगा देखने में, ठीक है, कंपेयर टू ये। अगर आपको जो <laughs> कॉम्बिनेशन अच्छा लगेगा आप उसको यूज़ कर लेना, ठीक है। यहाँ से देख लेना कौन सा कलर अच्छा लगता है, उसे आप अप्लाई कर सकते हो। कोई ऐसा नहीं कि जो कॉम्बिनेशन मैं बता रहा हूँ आप उसी को यूज़ करो, ठीक है। यहाँ से हम कलर ग्रेडिंग कर चुके ना। उसके बाद यहाँ पे आपको जस्ट बैक ड्रॉप पे क्लिक करना है। एंड यहाँ पे यार देखो cb editing में क्या होता है, कुछ इसी तरीके का तो रहता है, जस्ट ब्लरिश ज़्यादा रहता है तो हम भी कर लिए ब्लर हो गया, ठीक है। तो मीन्स इतना आसान होता है करना। देन उसके बाद क्या करना है, अगर बैकग्राउंड चेंज करना है देन यहाँ पे आपको कुछ बैकग्राउंड्स पहले से देखने को मिलते हैं जो कि उतना खास तो होते नहीं है, बट अगर आप चाहो तो इन्हें अप्लाई कर सकते हो। देख सकते हो हमारा ये जो बैकग्राउंड है वो चेंज हो रहा है, बट अगर मैं इसे ब्लर को इसको और यहाँ का ब्लर को हटा दूँ देन आपको क्लियरली समझ में आने वाला है, ठीक है। ब्लर चेंज हो रहा है बट अच्छा नहीं लग रहा है यार, मीन्स नहीं है अच्छे वाले, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना है, आपको ऐड पे क्लिक करना है। देन यहाँ पे अपना कोई सा भी फोल्डर को सेलेक्ट करना है जहाँ पे कि आपको कुछ मीन्स इस तरीके का बैकग्राउंड मिले। डिस्क्रिप्शन में मैं इस तरीके का बैकग्राउंड का लिंक दे दूंगा, दो चार रहेंगे उसमें, आप वहाँ से इसे डाउनलोड कर लेना एंड यूज करना, ठीक है। तो फिलहाल मैं इसे अप्लाई कर रहा हूँ एंड ये देख सकते हो काफ़ी अच्छा है, ठीक है। मीन्स बहुत अच्छा तो नहीं है बट अच्छा है। एंड उसके बाद अगर इसमें हम वोकेंस को अप्लाई कर देते हैं तो और अच्छा हो जाएगा। ब्लर को थोड़ा सा इंक्रीज कर देते हैं, ठीक है। एंड वोकेंस का इंटेंसिटी को भी थोड़ा हम कम कर देते हैं, ठीक है। तो अगर आपको आपके पास कोई और बैकग्राउंड हो देन आप उसे यूज कर सकते हो, कोई बड़ी बात तो नहीं है। और अगर नहीं बैकग्राउंड रिमूव करना है देन इसी तरह रहने दो, ठीक है। तो इस तरीके से करके आप यहाँ पे बैकग्राउंड रिमूव ये सब कर सकते हो एंड फेस स्मूथ कर सकते हो। अब बात रही कि इसे हम सेव कैसे कर सकते हैं, तो देखो यार कलर ग्रेडिंग में आप एक और काम कर सकते थे, यहाँ पे फिल्टर्स पे आके कोई एक फिल्टर चूज कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ से होगा क्या कि और अच्छा लगेगा, <laughs> जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो फिल्टर चूज करने के बाद काफ़ी अच्छा लग रहा है। एंड अगर सजेस्ट मी पे आप क्लिक करते हो देन ये आपको सजेस्ट करेगा कि कौन सा फिल्टर यार आपको रखना चाहिए अपने इस फोटो पे, ठीक है। तो कुछ इस तरीके का मीन्स यहाँ पे सजेस्ट करेगा, तो किसी एक को रख लेना, आपका कलर ग्रेडिंग और अच्छा हो जाएगा, ठीक है। नाउ इसे हम एक्सपोर्ट करते हैं, मीन्स हमें सेव करना है अपने गैलरी में, तो कैसे करेंगे, जस्ट सेव वाले बटन पे हमको क्लिक कर देना एंड ये जो है वो हमारे सेव हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से आप वो जो फेस को स्मूथ किए थे उसे भी आप सेव कर सकते हो। एंड इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, ठीक है। सो बाय बाय।